So hello students, uh, welcome to the solutions of the question bank of capacitance. तो capacitance की Question Bank के सॉल्यूशन आपको इस पूरे वीडियो में मिल जाएंगे। एंड फर्स्ट क्वेश्चन हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो स्विचिंग प्रॉब्लम है फर्स्ट वाला आपके पास, क्या कह रहा है आपके पास, और two microfarad capacitor is charged as shown in the figure. ठीक है, तो यहाँ पे आपके पास एक टू माइक्रोफैराड का कैपेसिटर है जिसको आपने वी वोल्ट की बैटरी से चार्ज किया है। तो कितना चार्ज आ जाएगा इस पर बताते चलिएगा। ठीक है, तो अगर हम इस पर चार्ज लिखे हैं तो क्या हम कह सकते हैं कि Q is equal to C into V से we can write it will be is equal to two into V, इतना हो जाएगा। ठीक है, अब ये कह रहा है कि आपके पास the percentage of its stored energy, जो इसके पास अभी स्टोर्ड है उसका कितना परसेंट डिसिपेट होगा after the switch S is turn to position two. इसको वन से टू पे आपने शिफ्ट कर दिया, तो अगर आप वन से टू पे शिफ्ट करेंगे तो बेसिकली होगा क्या, इस पे जो चार्ज है वही चार्ज दोनों पर रीडिस्ट्रीब्यूट होगा। ठीक है, तो रीडिस्ट्रीब्यूट करने के लिए अगर आप ध्यान से देखें तो टू माइक्रोफैराड पे कुछ चार्ज है और ये टू और एट दोनों पर रीडिस्ट्रीब्यूट होगा इस प्रकार से कि दोनों के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस सेम रहे, राइट। या फिर हम कह सकते हैं कि इस पे चार्ज अगर फाइनल Q1 है और इस पे चार्ज फाइनल Q2 है तो Q1 plus Q2 का वैल्यू टू वी ही होना चाहिए, इसके अलावा कुछ नहीं हो सकता क्योंकि सम जो है इनका वो यहीं से आएगा, यही डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है। ठीक है, तो क्या हम कह सकते हैं कि अगर इस पे charge finally two into V final C into V plus eight into V final C into V हमने फिर से लिखा is equal to two V हो जाएगा। तो यहाँ से जो we final आ जाएगा आपके पास दोनों के across, that will be is equal to two V by two plus eight यानी कि टेन। ये इस पे फाइनल पोटेंशियल डिफरेंस रहेगा दोनों पर, कॉमन पोटेंशियल डिफरेंस, क्योंकि पैरेलल टाइप सा दिख रहा है तो पोटेंशियल डिफरेंस आपको सेम दिखाई दे जाएगा, राइट। तो they will have the common potential difference इतना। अब हम एक काम करते हैं, इनिशियल एनर्जी लिखते हैं। एनर्जी लिखने के लिए आप Q square by two C का भी यूज कर सकते हैं। ठीक है, तो Q square by two C लिख देते हैं या हाफ सी वी स्क्वायर से भी लिख लीजिए, चलेगा, कैसे भी लिखना चाहें आप लिख सकते हैं। तो एक काम करते हैं, हाफ सी वी स्क्वायर से आसान लग रहा है क्योंकि वहां पे दोनों पे वी पता है हम लोगों को। तो हाफ इंटू सी, सी कितना अपने पास, uh, पहले वाले में टू है और बैटरी है वी स्क्वायर, तो it will be is equal to V square. Final अगर हम एनर्जी की बात करते हैं तो हमारे पास दो कैपेसिटेंस है। पहला कैपेसिटेंस हमारे पास टू माइक्रोफैराड का और इस पे पोटेंशियल है टू वी बाई टेन का होल स्क्वायर। सिमिलरली एक और कैपेसिटर है हमारे पास एट माइक्रोफैराड का, इस पर पोटेंशियल है हमारे पास आ, वही same two V by ten का होल स्क्वायर। ठीक है, नाउ इसको अगर हम सॉल्व करें तो क्या आ जाएगा, half common two plus eight ten, sorry ten आएगा, है ना, तो हमने एट लिख दिया गलती से, इसको हटा देते हैं and let us write it as ten into two V by ten का होल स्क्वायर कितना आ जाएगा, टू का square four into V square by hundred. Zero से जीरो कैंसिल हुआ, एक और ये दो, तो two V square by ten यानी कि zero point two of V square. तो अगर आप ध्यान से देखें तो इतनी एनर्जी हमारे पास बची है, तो zero point two V square energy आपके पास बची है जो कि पहले थी वी स्क्वायर। तो कितनी गायब हो गई, डेल्टा ई। तो delta E is equal to zero point eight V square, ठीक है। तो एट्टी परसेंट गायब हो गई है, बची कितनी है, ठीक है। तो ये पूछ रहा है आपके पास डिसिपेटेड, डिसिपेटेड मतलब हमें यही वाला बताना है। तो कितना फ्रैक्शन है स्टार्टिंग वाले का, वी स्क्वायर का एट्टी परसेंट, भाई point eight V square is dissipated energy upon initial energy into hundred. काम खत्म, कितना आ जाएगा ये एट्टी परसेंट आ गया आंसर, ठीक है। सिंपल इजी, मतलब सिंपल सा सवाल है, ज्यादा कोई दिमाग नहीं लगाना बस। हाँ, चार्ज डिस्ट्रीब्यूट आपको करना पड़ेगा और एनर्जी आपको दोनों केसेस में लिखनी पड़ेगी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टू देख लेते हैं। तो क्वेश्चन नंबर टू आपसे क्या कह रहा है, ऐसा सवाल एक बार जेईई एडवांस में ही पूछा जा चुका है, है ना, कि, uh, in the given circuit a charge of plus eighty microcoulomb, ये जो चार्ज यहाँ पर है, is given to the upper plate of four microfarad. तो अगर ऊपर प्लस है तो नीचे कितना होगा, माइनस एटी होगा, सर्किट तो कंप्लीट रहता ही है ना, है ना। अब यहाँ पे आपके पास क्या है, then in the steady state the charge on the upper plate of three microfarad. तो क्या हम कह सकते हैं कि यहाँ से जो एटी निकला वही इन दोनों पर जाके रिडिस्ट्रीब्यूट हुआ होगा, ठीक है। तो इस पे चार्ज अगर हम Q1 मान लें, इस पे चार्ज Q2 मान लें, तो कैन वी से कि Q1 plus Q2 is equal to eighty होना चाहिए, क्योंकि यही एटी निकल करके इन दोनों पे रिडिस्ट्रीब्यूट हुआ है, और दोनों क्योंकि पैरेलल में है तो पोटेंशियल डिफरेंस भी दोनों के अक्रॉस सेम रहेगा। तो कैन वी राइट कि Q1, अ, का value is equal to two into V और Q2 का वैल्यू आपके पास three into V, C into V से लिख दिया हमने। तो हम क्या लिख सकते हैं कि two V plus three V is equal to eighty, तो फाइव वी बराबर एट्टी से वी बराबर सोलह आ गया, यानी कि दोनों के अक्रॉस कॉमन पोटेंशियल डिफरेंस जो है वो सिक्सटीन वोल्ट का होना चाहिए। अब हमसे क्या पूछ रहा है कि थ्री माइक्रोफैराड पे कितना आपके पास चार्ज होगा। तो चार्ज अगर हम निकालें तो भाई यहाँ से माइनस एट्टी था तो निकलेगा तो प्लस आएगा, तो चार्ज तो प्लस ही होना चाहिए इन दोनों पे, ठीक है। तो माइनस वाला ऑप्शन कोई है भी नहीं वैसे भी। अभी क्या कह रहा है आपके पास, charge on three microfarad is equal to three into V होगा, यानी कि three into sixteen that is equal to forty eight microcoulomb charge होना चाहिए, ठीक है। देख लीजिए फटाफट से नोट करिए।
चलिए तो अब इसके बाद हम लोग क्वेश्चन नंबर थ्री को एक बार देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर थ्री में आपसे क्या कह रखा है कि find the potential difference across A B. A और बी ये दो पॉइंट्स हैं and the voltage of ideal battery is five volt, ये पाँच वोल्ट की बैटरी है, ठीक है। अच्छा, एक चीज देखिएगा कि ये टू और टू क्या ये सीरीज कॉम्बिनेशन है? तो जितना अच्छा, अच्छा, कैपेसिटेंस भी आइडेंटिकल है, चार्ज सेम होगा क्योंकि सीरीज में है, तो क्यू सेम है, कैपेसिटेंस सेम है, तो क्या दोनों के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस सेम होना चाहिए। तो अभी हम एक काम करते हैं, इन दोनों के अक्रॉस कंबाइंड पोटेंशियल डिफरेंस निकाल लेते हैं और फिर उसको बराबर बराबर बांट देंगे। कर सकते हैं ऐसा काम, ठीक है ना। तो एक काम करते हैं, ये टू और टू जो है आपके पास सीरीज में कितना हो जाएगा बच्चे, वन हो जाएगा। यहां से हमने ये बी पॉइंट लिया, इधर की तरफ आपके पास टू माइक्रोफैराड है और ये हो गया आपके पास टू माइक्रोफैराड। अच्छा, ये टू और टू वन कैसे हुआ, समझ में आया ना बच्चे? One by C equal equal to one by C one plus one by C two, है ना, इससे कर लीजिएगा, ठीक है। तो टू और टू रखोगे तो one by two plus one by two one आ जाएगा। तो यहाँ पे आपके पास पाँच वोल्ट की बैटरी है, तो लेट्स से कि यहाँ पोटेंशियल हम जीरो मान लेते हैं, तो यहाँ पे हो जाएगा पाँच, इसको पोटेंशियल को एक्स मान लेते हैं और ये हो जाएगा जीरो। तो इन तीन प्लेट को मिला के नोडल लगा दें कि भाई इन तीनों प्लेट का चार्ज मिला करके जीरो रहेगा, क्योंकि ये एक आइसोलेटेड सिस्टम को बना रहा है। सॉरी, है ना। तो क्या होगा इसमें, ध्यान से देखिएगा कि ये जो है हमारे पास, यहाँ पे अगर हम लिखें तो इसका चार्ज Q1 मान लेते हैं, इसका Q2 मान लेते हैं, इसका Q3 मान लेते हैं। तो Q1 plus Q2 plus Q3 is equal to zero, because connect करने से पहले भी जीरो था, तो आइसोलेटेड सिस्टम है, यहाँ कहीं और से चार्ज आ नहीं सकता, इन्हीं प्लेट का चार्ज आपस में रिडिस्ट्रीब्यूट हो सकता है। Q1 का वैल्यू x, Q बराबर C इंटू we होता है, तो x minus five into two V into C, delta V into capacitance plus Q two, x minus zero is the potential difference multiplied by capacitance two plus x minus zero into one equal to zero. तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, two x minus ten plus two x plus x बराबर जीरो। तो two x plus two x plus x यानी कि फाइव एक्स बराबर टेन, तो एक्स बराबर टू आ गया। अब आपसे एक्स नहीं पूछा बच्चे, एक्स इस पॉइंट का पोटेंशियल डिफरेंस है। मैंने आपसे क्या कहा था कि यहाँ जो पोटेंशियल डिफरेंस होगा ये पूरा टू है, इसको इन दोनों में बराबर बराबर बांट देंगे, तो टू को बराबर बराबर बांटेंगे तो कितना कितना आ जाएगा, इस पे वन वोल्ट और इस पे भी वन वोल्ट। तो वन वोल्ट कहीं पे ऑप्शन है, बिल्कुल है, तो सी ऑप्शन आपका थर्ड वाले का आंसर होना चाहिए, ठीक है, है ना। तो नोट कर लीजिए इसको।
तो next, uh, let's have a look at question number 4। तो क्वेश्चन नंबर 4 में क्या कह रहा है, आपके पास दो कैपेसिटर है, 3 माइक्रोफैराड 6 माइक्रोफैराड के, है ना, और एक बैटरी है 20 वोल्ट की। अभी कह रहा है कि आपके पास S1 को आपने क्लोज कर दिया। अच्छा, S1 क्लोज करेंगे तो क्या ये चार्ज हो जाएगा? कितना चार्ज आएगा इस पे? इस पे चार्ज आएगा आपके पास 120 C इंटू वी, तो 120 इधर माइनस 120 इधर, ठीक है ना। तो 6 इंटू 20 आपके पास ये आ गया। अभी कह रहा है कि अब हमने क्या करा कि इट इज देन ओपन, मतलब S1 फिर खो-, खोल दिया, तो S1 खोलते क्या होगा, ये कैपेसिटर इस बैटरी से अलग हो गया, and afterwards S2 is close, तो S2 बंद कर दिया। अब S2 क्लोज करते ही क्या होगा आपका, C2 और C1 जो है ये दोनों आपके पास एक, अ, अलग सिस्टम बन जाएगा इस प्रकार का कि C2 पे पहले से कोई चार्ज नहीं था, लेकिन C1 यानी कि 6 माइक्रोफैराड पे हमारे पास चार्ज था कितना, अ, इज इक्वल टू 120, ठीक है। अब हमें क्या निकालना है, हमें निकालना है चार्ज ऑन C2। C2 ये किसको बोल रहे हैं, 3 माइक्रोफैराड को। तो 3 माइक्रोफैराड पे आपको इस सिचुएशन में फाइनल चार्ज निकालना है। क्या हम निकाल सकते हैं? बिल्कुल निकाल सकते हैं। चलिए देखते हैं कैसे, ठीक है। तो यहाँ पे आपके पास, अ, क्या रहेगा कि इस पे चार्ज हम Q1 मान लेते हैं, इस पे चार्ज Q2 मान लेते हैं, दोनों का सम तो 120 ही रहेगा क्योंकि यही डिस्ट्रीब्यूट होगा इन प्लेट्स पे, ठीक है। तो Q1 plus Q2 is equal to 120 and Q1 का वैल्यू हो गया आपके पास, फाइनल पोटेंशियल दोनों पे सेम रहेगा ना, है ना, क्योंकि वही पैरेलल वाला केस है। तो 3 into V plus 6 into V बराबर 120। तो यहाँ से हमारे पास क्या आ जाएगा, अ, nine V is equal to 120, तो V is equal to 120 by 9। This is not the charge, this is just the potential difference, जो कॉमन पोटेंशियल डिफरेंस इन दोनों पे आएगा। अब हम यहाँ पे बात कर लेते हैं कि, अ, भाई हाँ, 3 माइक्रोफैराड पे चार्ज कितना है हमारे पास, 3 इंटू वी। तो 3 इंटू वी का मतलब क्या हो गया, 3 into 120 by 9 is equal to 40 microcoulomb. ये पूछा है ना हमसे, देखो 3 माइक्रोफैराड पे चार्ज पूछा है, 40 आ रहा है, क्या आंसर हो जाएगा, सी, ठीक है। देखिए चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 5 देखते हैं। तो ये आपके पास जो है, अ, आरसी सर्किट का सवाल है। इस सवाल में आपसे क्या कह रहा है, दो समय दिए हुए हैं, ठीक है। एक आरसी सर्किट डिस्चार्जिंग कैपेसिटर है, समय टी वन जो है वो क्या बता रहा है आपके पास, for the energy stored in the capacitor to reduce to half of its initial value. तो एनर्जी को हम लिखेंगे Q square by two C से, भाई इसमें सी कांस्टेंट है, तो अगर एनर्जी आपकी, अ, इनिशियल एनर्जी की आधी रह गई है तो Q final square by two C is the final energy stored is equal to half of the initial energy stored. यहां से आप लिख सकते हैं क्यू फाइनल का value is equal to Q by root two. तो चार्ज को क्यू से क्यू बाय रूट टू होने में टाइम लगा T one, and T two is the time taken for the charge on the, uh, to reduce to 1/4 its initial value. तो क्यू फाइनल अगर क्यू बाय फोर है तो जो समय लगा वो टी टू है। हमसे रेशियो पूछ रहा है T one by T two का, तो T one by T two कैसे निकाले भाई, ठीक है, सॉल्व करते हैं आराम से। डिस्चार्जिंग कैपेसिटर की, अ, कंडीशन लिखते हैं आरसी सर्किट की। तो क्या होता है, क्यू बराबर Q naught, uh, Q final equal to Q into e to the power minus T by R C. ठीक है, तो एक बार आपको Q final की वैल्यू Q by root two रखनी है, टाइम टी वन रखना है, दूसरे में वैल्यू Q by फोर रखनी है और टाइम टी टू रखना है। तो Q by, uh, root two is equal to Q into e to the power minus T by R C. ठीक है क्या? तो यहाँ से Q से Q कट गया तो वन बाई रूट टू आ जाएगा, ये टी वन हो जाएगा। ठीक है ना, one by root two is equal to e to the power minus T one by R C. ठीक है, तो यहाँ पर अपने काम करते हैं, लॉग ले लेते हैं। तो लॉग लेंगे तो क्या हो जाएगा, L N one by root two is equal to minus T one by R C. तो इसको ऊपर ले जाए तो हो जाएगा रूट टू, यानी कि L N of root two is equal to T one by R C, इधर से माइनस हट जाएगा। ठीक है, रूट टू क्या है, टू की पावर हाफ, हाफ बाहर आएगा तो half of L N two बराबर T one by R C. तो T one is equal to R C into half L N two लिख सकते हैं क्या ऐसा अपन? ये अपना टी वन आ गया, इसको अपन नेक्स्ट पेज पे लिख के रख लेते हैं। तो टी वन का वैल्यू हो गया हमारे पास is equal to R C by two, यही है ना, R C by two into L N two. ठीक है, तो R C by two into L N two. अब हमसे क्या कह रहा है, टी टू क्या है, टी टू है आपके पास चार्ज को क्यू बाय फोर जाने का समय। तो क्यू फाइनल का वैल्यू अगर क्यू बाय फोर है तो is equal to Q into e to the power minus T by R C. Q से क्यू तो कट गया, L N four is equal to T by R C. इस बार मैं एक स्टेप खा गया, वन बाय फोर को सीधा फोर लिखा और इधर से माइनस हटा दिया। ठीक है, अच्छा टी इसमें क्या है, टी टू है, तो T two is equal to R C L N four को लिख लो आप टू एल एन टू, ये टी टू आ गया। हमसे पूछा है T one by T two, तो T one by T two क्या आएगा भाई, कुछ नहीं, सिंपल सा डिवाइड कर दो, तो R C by two L N two divided by two R C L N two. R C L N two से R C L N two cut गया, one by two into two is equal to one by four. Check करिए, हाँ क्या ऐसा कोई ऑप्शन है क्या आंसर में, देखें तो वन बाय फोर, हाँ बिल्कुल ऑप्शन में है, सी ऑप्शन मुझे सही दिखाई दे रहा है। ठीक है, इजी, मतलब सिंपल आरसी सर्किट में आपको वैल्यूज पुट करनी है इक्वेशन में, दैट्स इट। ठीक है, देखिए इसको फटाफट से। चलिए अब देखते हैं फिर हम लोग क्वेश्चन नंबर सिक्स को। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स में हमें क्या क्या डेटा दे रखा है उसके बाद पढ़ लेते हैं। अ, ये कह रहा है हमसे parallel plate capacitor has one microfarad capacitance, one of its plates is given plus two microcoulomb charge.
and the other one is given plus four microcoulomb charge. Capacitance है इसका आपके पास वन माइक्रोफैराड। तो ये चार्ज ऐसा नहीं रहेगा, डिस्ट्रीब्यूशन पढ़ा हम लोगों ने चार्ज का, तो कैसा आएगा चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन इस पे, टू प्लस फोर सिक्स हो गया। तो बाहर वाले सरफेस पे क्या चार्ज रहेगा आपके पास, आधा आधा कर देते ना अपन, थ्री और थ्री, इस पर नेट चार्ज प्लस टू था तो जाएगा आपके पास माइनस वन, सो दैट इन दोनों का sum three plus minus one is equal to plus two हो जाएगा, और ये माइनस वन तो सामने क्या आएगा प्लस वन, और इसको चेक करें three plus plus one is equal to four microcoulomb. क्या हमारा चार्ज कंजर्वेशन बिल्कुल वैलिड हो रहा है? हो रहा है। अब आपके पास जो पोटेंशियल डिफरेंस है इसमें पूछा है डेल्टा वी होता है आपके पास Q by C. Q by C में जो क्यू होता है वो होता है अंदर वाली सरफेस का चार्ज। क्यों होता है? क्योंकि जो इलेक्ट्रिक फील्ड होती है बीच में वो इन दोनों की वजह से ही होती है, और इलेक्ट्रिक फील्ड जिसकी वजह से होती है उसी की वजह से एनर्जी स्टोर होती है। तो एनर्जी स्टोर सिर्फ इन वाले चार्जेस की वजह से यहाँ पर है, क्योंकि बाहर वाले का इलेक्ट्रिक फील्ड यहाँ पर कुछ है नहीं, वो थ्री और थ्री का अपोजिट होकर कैंसिल हो जाता है। तो delta V equal to Q by C में Q is a charge on the inner plate. Charge कितना हमारे पास अंदर वन है, कैपेसिटेंस भी कितना है वन है, is equal to one volt आपका आंसर आ जाएगा। ऑप्शन है कहीं पे ये रहा, ठीक है। तो बहुत सिंपल सा सवाल है, क्वेश्चन नंबर सिक्स। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन का देखते हैं एक बार। इसमें आपको पाँच प्लेट्स दे रखी हैं, पैरेलल प्लेट्स का सवाल है, और इस सिचुएशन में जो डायग्राम देख के समझ में आता है कि भाई जो ये प्लेट नंबर पाँच है कोई काम की है नहीं, क्योंकि आ, ये जो आपके पास है this is just like an isolated plate. तो इसके जैसे बाहर वाले मान लीजिए कि हमारे पास चार प्लेट का सिस्टम है, फॉर एग्जांपल यहाँ तक एक बात बात तो इसमें जैसे प्लेट्स के सवाल आपने सॉल्व किए, बाहर चार्ज जीरो आता है। अब बाहर चार्ज अगर जीरो है तो जीरो के सामने अगर आप कुछ भी रख दो, कितने भी प्लेट रख दो, क्या फर्क पड़ेगा, कोई फर्क ही नहीं पड़ेगा। तो वो चार्ज शेयरिंग कुछ ऐसी होगी नहीं, कुछ इंड्यूस चार्ज आएगा नहीं सामने वाली प्लेट पे, तो इलेक्ट्रिक फील्ड यहाँ पे होगी नहीं। तो इस पांचवी प्लेट को सिस्टम से हटा करके सोचिए, सवाल बहुत आसान है आपके लिए और आपके शायद क्लास में किया भी होगा, ठीक है। आ, हर प्लेट के बीच का कैपेसिटेंस हमारे पास आ, जो डिस्टेंस है वो डी है, तो किसी भी दो प्लेट के बीच में जो कैपेसिटेंस लिखा जाएगा that can be written as epsilon naught A by D, where A is the area of a plate और डी आपके पास सेपरेशन है। अब हमारे पास क्या है कि ये वन टू थ्री फोर है, तो मैं एक काम करता हूँ, वन की नंबरिंग करता हूँ, one A one B two A two B three A three B four A four B. Battery किस किस के बीच में कनेक्टेड है, वन और थ्री के बीच में। तो एक पॉइंट हमारे पास वन इधर है, थ्री सबसे एंड में है, जो end points highest and lowest potential के होंगे। टू और फोर जो है वो ना तो जीरो है ना ई है, इन दोनों के बीच में कुछ पोटेंशियल है और सेम जगह कनेक्टेड है, तो टू और फोर को मैं एक जगह रख देता हूँ। अब जो जो कैपेसिटर बनेंगे उनको मैं यहाँ बनाता जाऊंगा। पहला कैपेसिटर बन रहा है ये आमने सामने वाली प्लेट में वन बी और टू ए, तो वन बी और टू ए, तो वन से टू के बीच में बनेगा। कितना capacitance, epsilon naught A by D, ठीक है, इसको मैं सी बोल देता हूँ। फिर आएगा हमारे पास टू बी और थ्री ए, तो टू और थ्री किधर है, इधर है, तो टू से थ्री के बीच में।
फिर आएगा हमारे पास थ्री बी और फोर ए, तो three B and four A का मतलब हो गया हमारे पास इस तरीके से थ्री और फोर के बीच में, ठीक है। इसके अलावा क्या बन रहा है, बस तीन कैपेसिटर बनेंगे, एक दो तीन, इसका कोई काम है ही नहीं यहाँ पे। तो ये हमारा इक्विवेलेंट सर्किट डायग्राम बन गया। तो सी, सी एंड सी, अच्छा सी और सी पैरेलल में टू सी हो गया, तो C and two C in series will give you one by C plus one by two C is, uh, three by two C, तो सी इक्वल हो जाएगा हमारे पास टू सी बाई थ्री। अच्छा सी कितना बोला अपन ने, epsilon naught A by D, तो आंसर आ जाएगा आपके पास two by three epsilon naught A by D. और, uh, हमारे से क्या पूछा है, charge flowing through the cell, battery कितना चार्ज प्रोवाइड करेगी, तो बैटरी जो चार्ज प्रोवाइड करेगी क्यू बराबर C equivalent into V, V की जगह पे आ जाएगा आपके पास यहाँ पे ई एम एफ ई दिया हुआ है, तो इस आंसर में अगर आप चार्ज निकालना चाहते हो तो ई से मल्टीप्लाई कर दीजिए। वैसे आप टू बाई थ्री ढूंढेंगे तो एक ही ऑप्शन मिलेगा, अ, बी वाला, ठीक है, सिंपल है ना। चलिए बच्चे क्वेश्चन नंबर एट देखते हैं फटाफट से। आपको बोला है ए और बी जो है तो आइडेंटिकल कैपेसिटर, तो मान लेता हूं कि ए का कैपेसिटेंस जो है वो सी है और बी का कैपेसिटेंस जो है वो भी सी है, ठीक है। अभी बोल रहा है capacitor A is charged so that it stores four joule of energy, तो यानी कि मान लेते हैं कि चार्ज क्यू है और Q square by two C का जो वैल्यू है that is equal to four joule, ठीक है। अभी कह रहा है कि बी पे कोई चार्ज है नहीं, ठीक है, तो capacitor are connected in parallel. अच्छा पैरेलल में कनेक्ट करने पे होगा क्या कि दोनों पे चार्ज डिस्ट्रीब्यूट होगा। अब क्योंकि कैपेसिटर्स आइडेंटिकल हैं तो क्या Q by two, Q by two बराबर बराबर बट जाएगा चार्ज। और अब आपसे पूछ रहा है कि फाइनल केस में जो हमारे पास कनेक्शन करने के बाद टोटल एनर्जी स्टोर इस सिस्टम पे कितनी रहेगी, मतलब इन दोनों कैपेसिटर के कॉम्बिनेशन पे। तो हम क्या करेंगे, एक की एनर्जी लिखेंगे, टू से मल्टीप्लाई कर देंगे, क्या आएगा two times of Q square by two C, सही, तो Q square by two C है ना, तो this is equal to two times of Q square by eight C है ना, वही टू का स्क्वायर फोर और टू यहाँ पे एट हो गया, it is equal to Q square by four C. तो अगर आप देखोगे तो उस एनर्जी का आधा है, आधा होने का मतलब it should be is equal to two joules, easy, ठीक है। चलिए अब हो गया क्वेश्चन नंबर एट, आसान सा सवाल था। अब नाइन पे देखते हैं फटाफट से, आ, क्या पूछ रहा है आपसे। In the circuit shown the energy stored in one microfarad capacitor, one microfarad ये वाला है। अच्छा उसको देखने से पहले अगर मुझे, आ, थोड़ा सा पोटेंशियल लिखने की कोशिश करूँ तो ये जीरो है, यहाँ ट्वेंटी फोर हो जाएगा, तो ये जीरो, ये जीरो और ये ट्वेंटी फोर। तो अगर मुझे वन माइक्रोफैराड सॉल्व करना है, मुझे सिर्फ इस ब्रांच पे कंसंट्रेट करना चाहिए, इस ब्रांच को देखने का कोई मतलब ही नहीं है, प्रॉपर पैरेलल वे, एक अलग से ब्रांच है, ये हो चाहे ना हो इसके डिस्ट्रीब्यूशन पे फर्क नहीं पड़ेगा, इसलिए हम सिर्फ इसको सोचेंगे, ठीक है ना। इस ब्रांच को अगर मैं देखूं यहाँ पे तो क्या हो रहा है बच्चे, हमारे पास इस वाले में फाइव और वन क्या है हमारे पास, दे आर इन पैरेलल, तो थ्री के साथ सिक्स जो है वो सीरीज में आ जाएगा, अच्छा, 3 और 6 अगर, अ, सीरीज में है तो इक्विवेलेंट कितना आ जाएगा इन दोनों का, 3 into six by three plus six, C one C two by C one plus C two, तो एटीन बाई नाइन यानी कि 2 माइक्रोफैराड। अब 2 माइक्रोफैराड, अ, पे टोटल चार्ज कितना जाएगा, 24 वोल्ट की बैटरी है तो 24 into two is equal to 48, तो ये 48 गया, यहाँ पे आएगा 48, यहाँ आएगा माइनस फोर्टी एट। अब जैसे ही आप यहाँ पे देखते हो कि यहाँ माइनस फोर्टी एट है, भाई चौबीस इंटू दो, ये 48 कहाँ जाएगा, यहाँ से निकल के इन दोनों पर डिस्ट्रीब्यूट होगा। किस हिसाब से डिस्ट्रीब्यूट होगा भाई, अ, पैरेलल में पोटेंशियल सेम रखना है। तो एक काम करते हैं, इस पे चार्ज मान लेते हैं Q1, इस पे चार्ज मान लेते हैं Q2। Can I write Q1 plus Q2 is equal to 48 and Q1 का वैल्यू जो 5 वाले पे कैपेसिटर, अ, है that will be is equal to 5 into V plus इस पे आ जाएगा आपके पास 1 इंटू वी, सी वी लिखा है मैंने ये, इज इक्वल टू 48। तो सिक्स वी बराबर 48 से वी आ गया मेरे पास 8। अब वी अगर 8 आ गया तो 1 माइक्रोफैराड कितना चार्ज लेके बैठा होगा, अ, 1 माइक्रोफैराड चार्ज लेके बैठा होगा हमारे पास is equal to, uh, C into V. तो सी इंटू वी मतलब 1 इंटू एट यानी कि 8 माइक्रोकूलम। अच्छा, चार्ज नहीं पूछा मेरे से, मेरे से पूछा एनर्जी स्टोर। तो एनर्जी क्या हो जाएगी मेरे पास, Q square by two C लगा दो फॉर्मूला, तो 8 का square 64 by two into C is 1, that is equal to 32 micro joules, यानी कि सी ऑप्शन सही होना चाहिए नाइन्थ में, है ना। हाँ भाई, तो अब एक बार क्वेश्चन नंबर 10 देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 10 हमसे क्या कह रहा है भाई, एक आपके पास कैपेसिटर है जिसका कैपेसिटेंस है 1 पिकोफैराड, तो epsilon naught A by D का वैल्यू आपको दे रखा है 1। अभी आपसे बोल रहा है कि प्लेट सेपरेशन इज डबल्ड, यानी कि हमने सेपरेशन डी से टू डी कर दिया और उसमें पूरे में एक हमने डायरेक्टर डाल दिया, ठीक है। तो सी इक्विवेलेंट क्या हो जाएगा आपके पास, K into epsilon naught A by two D, और आपको बोला गया है कि ये जो है आपके पास, अ, इसका कैपेसिटेंस हो जाएगा आपके पास कितना, अ, इज इक्वल टू 2 पिकोफैराड, ठीक है। अच्छा, epsilon naught A by D का वैल्यू आपको कितना दिया हुआ है, के इंटू या K by two into epsilon naught A by D, ये आ गया ना। इसका वैल्यू दिया हुआ है आपको कितना, इक्वल टू that is 1, तो के बाई टू इंटू वन बराबर टू, तो के का वैल्यू आ जाएगा आपके पास 4। क्या हमसे डायरेक्ट्रिक कांस्टेंट ही पूछा है, चेक करिए, बिल्कुल डायरेक्ट्रिक कांस्टेंट पूछा है, 4 ऑप्शन में भी है, तो डी आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। इजी सा सवाल है, डायरेक्ट्रिक का छोटा सा कॉन्सेप्ट यूज हो रहा है इसमें, है ना। चलिए let's see now question number 11। तो 11th में आपसे बोल रखा है कि गिवन सर्किट है वो स्टेडी स्टेट में है, क्योंकि स्टेडी करंट लिखा हुआ है यहाँ पे, है ना। तो पोटेंशियल ड्रॉप पूछा आपके पास कैपेसिटर के अक्रॉस। तो करने के दो तरीके हो सकते हैं इसको कि आप जो है पहले इसमें, आ, इन दोनों को इक्विवेलेंट बैटरी मान लीजिए, E one by R one, E two by R two, upon one by R one plus one by R two जो फॉर्मूला होता है उससे कर सकते हैं।
या फिर आप सिंपल पॉइंट पोटेंशियल मेथड से भी कर सकते हैं कि पॉइंट्स के पोटेंशियल अगर आप लिखना चाहें। भाई स्टेडी स्टेट पे क्या होगा, अगर आप एक बार सोच के देखिए तो करंट जो है वो सिर्फ और सिर्फ, अ, आउटर ब्रांच में चलेगा। तो आउटर ब्रांच में, अ, बड़ी बैटरी कौन सी है, है ना, आउटर, अगर मैं बीच वाली ब्रांच को थोड़ी देर के लिए हटा दूं तो मुझे क्या मिलेगा, मुझे मिलेगा इस प्रकार से एक सर्किट वी आर, है ना, फिर टू वी और ये आपके पास टू आर। तो भाई, अ, इसको अगर मैं सॉल्व करूं इस पूरी बाहर वाली ब्रांच को, तो बाहर वाली ब्रांच से मेरे को क्या मिलेगा, मुझे ये मिलेगा कि इसमें करंट आ रहा है कुछ इस तरीके से, इस डायरेक्शन। अब ये जो हमारे पास करंट है कितना होगा, two V minus V is V और आर इक्वल हो जाएगा R plus two R three R, यानी कि ये आई का वैल्यू हो गया। और ये आई चल रहा है आपके पास इस तरीके से सर्किट में, ऐसे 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 और फिर वापस ऐसे, ठीक है। अच्छा, कैपेसिटर के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस पूछा है, तो पहले मैं काम करता हूँ इन दोनों पॉइंट्स के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस निकाल लेता हूँ। कैसे निकालूंगा, ई माइनस आई आर, तो two V minus I into two R, it will be is equal to two V minus V by three R into two R. तो कितना हो जाएगा आपके पास ये, it will be is equal to, uh, two minus two by three is four by three, ये आ गया फोर वी बाई थ्री। यानी कि अगर यहाँ मैं जीरो पोटेंशियल लिखता हूँ तो यहाँ पे फोर वी बाई थ्री होगा और यहाँ पर भी फोर वी बाई थ्री होगा, यहाँ पे जीरो हो गया हमारे पास, ठीक है ना। हमें पूछा है कैपेसिटर के अक्रॉस, तो यहाँ जीरो है तो बैटरी की वजह से यहाँ कितना आ जाएगा, वी आ जाएगा। तो कैपेसिटर के अक्रॉस कितना पोटेंशियल डिफरेंस है, एक तरफ इसके वी है, एक तरफ इसके फोर वी बाई थ्री है। पोटेंशियल डिफरेंस दोनों का डिफरेंस लीजिए आप, four V by three minus V is equal to V by three आपको आंसर मिलना चाहिए, ठीक है। तो सी आंसर आ जाएगा आपका। और चेक कर लेते हैं आंसर इसका, है ना। तो आंसर इसका लास्ट नेक्स्ट पेज पे सी दिया हुआ है आपको, तो बिल्कुल सही है मेथड अपना, है ना। बाकी दूसरा तरीका यही है कि आप ये जो फोर वी बाई थ्री हमने निकाला ना, इसको निकालने के लिए आप इनका यूज कर सकते हो कि, अ, two V by two R plus V by R upon one by two R plus one by R, ये भी आपको फोर वी बाई थ्री दे देगा। तो ये क्या है, इक्विवेलेंट बैटरी मान लिया हमने इन दोनों को हटा करके, E one by R one plus E two by R two upon one by R one plus one by R two. एक बार फोर वी बाई थ्री आ गया, उसके बाद का मेथड आपका पूरा जो अपन ने पोटेंशियल के पॉइंट्स के लिख कर किया है, तो उससे आंसर आ जाएगा आपका, ठीक है। चलिए बच्चे, अब नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखते हैं, मल्टीपल करेक्ट सवाल है, है ना। तो क्या है सवाल में आपके पास कि, अ, एक पैरेलल प्लेट कैपेसिटर है, एरिया ए सेपरेशन डी है और इसको पोटेंशियल डिफरेंस वी से आपने चार्ज कर दिया। तो क्या हम कह सकते हैं कि इस पे चार्ज आ गया होगा equal to C into V, that is epsilon naught A by D multiplied by V. इतना चार्ज इसकी प्लेट पे पहले होगा डायरेक्ट्रिक डालने से, ठीक है, डायरेक्ट्रिक डालने से पहले तो चार्ज रहेगा। अब हुआ क्या कि आपने हाफ पार्ट में डायरेक्ट्रिक डाल दिया, तो इधर का एरिया ए बाई टू हो जाएगा और इधर का एरिया जहां डायरेक्ट्रिक नहीं है वो भी ए बाई टू हो जाएगा, ठीक है। अब ये क्या कह रहा है हमसे कि sigma one be the free charge density at the conductor dielectric, इस तरफ जो चार्ज डेंसिटी है वो सिग्मा वन है और इस तरफ चार्ज डेंसिटी सिग्मा टू है।
तो सवाल का शुरू कैसे करें भाई? होता क्या है कि, अ, डायरेक्ट्रिक देखते ही हमारा मन करता है कि अच्छा यहाँ डायरेक्ट्रिक में इलेक्ट्रिक फील्ड कम होगी, चलो हटाओ यहीं से खत्म कर देता सवाल को। ऐसा नहीं करना होता, आप सिचुएशन को एनालाइज करिए। सिचुएशन क्या है कि आपके पास अगर मैं कहूँ कि ये किसी पोटेंशियल पे है वी वन पे और ये किसी पोटेंशियल पे है वी टू पे, तो क्या ये पूरी कंडक्टिंग प्लेट एक ही पोटेंशियल पे रहेगी और ये पूरी कंडक्टिंग प्लेट भी एक ही पोटेंशियल पे रहेगी? तो क्या मैं कह सकता हूँ कि चाहे मैं इधर से चलूं या इधर से चलूं, potential difference between the plates will be same, मतलब वो डिफरेंस मुझे सेम मिलेगा, राइट। तो अगर मैं इधर की तरफ से चलता हूं, इधर से, ठीक है, तो क्या मिलेगा हमें, uh, that will be is equal to की, uh, <clears throat> डेल्टा वी सेम है। अच्छा, डेल्टा वी क्या होता है आपके पास, ई इंटू डी। अब आप डिस्टेंस भी सेम चल रहे हो तो क्या मैं ये कह सकता हूं कि इस पार्ट का इलेक्ट्रिक फील्ड और इस पार्ट का इलेक्ट्रिक फील्ड सेम होना चाहिए। इधर का इलेक्ट्रिक फील्ड कितना होगा, sigma one by K epsilon naught, dielectric के अंदर ही होता है। इधर का इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होगा, sigma two by two epsilon naught, sorry K two नहीं, sigma two by epsilon naught, ठीक है ना। तो sigma two by epsilon naught, यहां से हमें क्या मिलेगा, sigma one by sigma two बराबर के, के का वैल्यू आपको टू दे रखा है तो ये टू आ जाएगा, ठीक है। होता क्या है ना, बेसिकली गलती यही होती है कि हम दिमाग में सोच के बैठे होते हैं इलेक्ट्रिक फील्ड जो है वो सेम, आ, मतलब अलग अलग रहेगी। अरे क्यों रहेगी भाई, लॉजिक तो सोचिए उस चीज के पीछे का, है ना। अब क्या कह रहा है आपके पास, आ, पहला ऑप्शन, इलेक्ट्रिक फील्ड है same value inside electric as that in the free space. होता क्या ना कि इसको पढ़ के अरे ऐसे कैसे होगा, आदमी इसको टिक नहीं करता, हो गया गलत, ठीक है। तो ये ऑप्शन सही है और sigma one by sigma two भी ये सही है। अब नया कैपेसिटेंस कितना होगा, तो सी वन और सी टू दोनों पैरेलल में है क्योंकि पोटेंशियल डिफरेंस सेम है। तो सी वन का वैल्यू हो जाएगा epsilon naught A by two upon D into K plus इसका वैल्यू हो जाएगा epsilon naught A by two upon D, तो जाएगा epsilon naught A by two D into K plus one. K की वैल्यू टू है तो टू प्लस वन हो जाएगा आपके पास थ्री, यानी कि three epsilon naught A by two D. ये आगे आपके पास सी इक्विवेलेंट, क्या यही लिखा है? बिल्कुल यही लिखा है, सी ऑप्शन भी सही है। चौथा ऑप्शन क्या कह रहा था, new potential difference between the plates is two by three V. क्या हमने प्लेट पे चार्ज बदला? नहीं बदला। फाइनली भी इतना ही चार्ज रहना चाहिए। तो सी डैश वी डैश अगर आप करेंगे, सी डैश वैल्यू पुट करिए three epsilon naught A by D multiplied by V dash, A by D नहीं ए बाई टू डी है। Epsilon naught A by D, epsilon naught A by D cut जाएगा तो वी बराबर three by two V dash, तो वी डैश के लिए टू वी बाई थ्री आ जाएगी यहाँ पे और ये टू वी बाई थ्री है तो डी ऑप्शन भी सही है। अरे वाह, ए बी सी डी सारे सही है, ठीक है। तो बेसिकली सवाल आपको बहुत सारी अच्छी चीजें सिखाता है, तो इस सवाल को प्लीज मार्क करके रखिएगा। रिवीजन के टाइम पे सवाल को जरूर करें क्योंकि एक आपका एक मिसकंसेप्शन जो होता है उसको तोड़ता है कि डायइलेक्ट्रिक में और खाली जगह पे इलेक्ट्रिक फील्ड सेम नहीं हो सकती है, ठीक है। ये मिसकंसेप्शन होता है, तो इसको तोड़ने के लिए सवाल बहुत अच्छा सवाल है, ठीक है। तो लिख लीजिए एक बार सॉल्यूशन।
चलिए बच्चे क्वेश्चन नंबर थर्टीन एक बार देख लेते हैं फटाफट से। आपको कह रहा है कि एक पैरेलल प्लेट कैपेसिटर है जिसका प्लेट एरिया ए है, सेपरेशन डी है, तो कैपेसिटेंस कितना लिख सकते हैं अपन, epsilon naught A by D, ठीक है। अब ये कह रहा है कि इसने इसको बैटरी से कनेक्ट करके चार्ज कर दिया पोटेंशियल डिफरेंस वी पे। तो पोटेंशियल डिफरेंस वी पे अगर आप चार्ज करोगे तो यहाँ बीच में इलेक्ट्रिक फील्ड क्या रहेगी, इलेक्ट्रिक फील्ड रहेगी आपके पास वी बाई डी। अब क्या बोल रहा है, डिस्कनेक्ट कर दिया है, ठीक है। तो चार्ज कितना आ जाएगा इस पे, इनिशियल चार्ज होगा आपके पास epsilon naught A by D C into V, ये चार्ज रहेगा। अब आपने डिस्कनेक्ट कर दिया है तो क्या चार्ज चेंज हो सकता है, नहीं हो सकता, ठीक है। आपने अब इसमें डायरेक्ट्रिक डाले, डायरेक्ट्रिक कांस्टेंट के का, तो डायरेक्ट्रिक डालते ही क्या होगा कि जो कैपेसिटेंस की वैल्यू है C dash, it will be is equal to epsilon naught A by D divided by sorry epsilon naught A by D into K, ठीक है। तो कैपेसिटेंस बढ़ गया है इसका। अब इलेक्ट्रिक फील्ड चेंज होगी क्या, बिल्कुल होगी, है ना। क्यों होगी, क्योंकि देखिए आप एक्चुअली चार्ज आपके पास कांस्टेंट है, राइट। इलेक्ट्रिक फील्ड का वैल्यू होता है sigma by epsilon naught, sigma की वैल्यू बदल जाएगी अब, है ना, uh, क्योंकि इंड्यूस चार्जेस यहाँ पे अंदर की तरफ आ जाते हैं। तो बैटरी कनेक्टेड नहीं है तो फील्ड कांस्टेंट तो नहीं रहेगी। तो ई डैश जो फाइनल आपके पास रहेगा it will be is equal to sigma by epsilon naught, या फिर जो पहले इलेक्ट्रिक फील्ड थी बाय के। तो सिग्मा बाय एप्सिलॉन नॉट की वैल्यू आपके पास क्या हो जाएगी, आ, या जो ऐसा देख सकते हैं कि पहले इलेक्ट्रिक फील्ड क्या थी, वी बाई डी थी, तो वी बाई डी को आप के से डिवाइड कर दीजिए तो वी बाई के डी आ जाएगा, यानी कि ये वाला ऑप्शन सही है। क्यों भी ये सही है, क्योंकि बैटरी डिस्कनेक्टेड है तो जो चार्ज पहले रहेगा वही चार्ज बाद में रहेगा, उसको आप चेंज कर नहीं सकते हैं। तीसरा चीज इसमें वर्क डन की बात कर रहा है, तो ये ऑप्शन तो होगा नहीं क्योंकि क्यू के दो ऑप्शन है, दोनों में से एक सही आ गया दूसरा गलत हो जाएगा। वर्क डन की बात कर रहा है तो वर्क डन क्या लिखेंगे आप, वर्क डन लिखेंगे आप इनिशियल एनर्जी और फाइनल एनर्जी जो स्टोर्ड है उनके बीच का डिफरेंस। तो इनिशियल एनर्जी हो जाएगी आपके पास half C V square, final हो जाएगी आपके पास कितनी, it will be is equal to half K C into V square, भाई है ना, half K C into V square. या फिर अगर आप वी से जाओगे तो क्योंकि एक्चुअली पोटेंशियल डिफरेंस बदल गया तो इससे मत जाइए, इससे मत जाइए, थोड़ा सा लिखने में तकलीफ हो सकती है। तो एनर्जी को आप लिखिए बच्चे Q square by two C से, तो एनर्जी इनिशियल और energy final is equal to Q square by two times of K C, क्योंकि कैपेसिटेंस के टाइम्स सी हो चुका है। अब इसको सब्ट्रैक्ट कर दीजिए तो Q square by two C common आ जाएगा, ब्रैकेट में बच जाएगा one minus one by K, Q का वैल्यू आपके पास है ही सही, इसको पुट करते ही आपका डी ऑप्शन भी सही आ जाएगा, ठीक है। जो मुझे दिख रहा है यहाँ से epsilon naught A by D का होल स्क्वायर करके सी से कट जाएगा तो वी स्क्वायर बचेगा, ठीक बात है, ठीक है। एक बार आंसर चेक कर लेते हैं इसका। आंसर है ए सी डी, यही आ रहा है अपना, है ना, तो बिल्कुल सही है, ए सी डी इसके आंसर है, देख लीजिए फटाफट से। चलिए भाई क्वेश्चन नंबर बात करते हैं अपन 14 की। तो क्वेश्चन नंबर 14 में क्या था, capacitance of parallel capacitor is C, ठीक है। अब ये बोल रहा है कि इसके बीच यहाँ पे डाल दिया है एयर है, अब इस पर डायरेक्ट डाल दिया है डायरेक्ट कांस्टेंट जिसका के है।
तो सी फाइनल क्या हो जाएगा, के सी हो जाएगा। फिर कह रहा है कि हमने इसको कर दिया है कनेक्टेड बैटरी से, तो बैटरी से कनेक्ट करेंगे तो कितना चार्ज आएगा इस पे, के सी ई और इधर माइनस के सी ई, ठीक है। अब ये कह रहा है कि हमने डायलेक्ट्रिक को निकाल दिया, तो ये हमारी इनिशियल कंडीशन है और फाइनल कंडीशन में डायलेक्ट्रिक निकाल दिया गया है, तो ये फाइनल कंडीशन है। तो फाइनल चार्ज क्या होगा, सी ई और इधर माइनस सी ई। तो कितना चार्ज फ्लो करके गया होगा, फाइनल और, और इनिशियल का डिफरेंस यानी कि के माइनस वन सी ई। ये चार्ज बैटरी पे वर्क करेगा क्योंकि बैटरी चार्जिंग वाला केस बन जाता है इस केस में जब चार्ज पॉजिटिव से नेगेटिव टर्मिनल फ्लो होता है। तो work is done on the battery, तो work done on battery is equal to charge flown multiplied by potential difference, तो के माइनस वन सी ई स्क्वायर। अब देखते हैं ऑप्शन क्या क्या कह रहा है कि charge C E into K minus one, uh, flows through the cell, cell, सही बात है। Energy E square C into K minus one is absorb by the cell, देखिए चेक करिए ये भी है क्या, है ना। तो यहाँ पर आपके पास एनर्जी स्टोर हो गई, अ, एनर्जी जो है, अ, energy is absorb by the cell क्योंकि work is done on the battery. फिर बोल रहा है energy stored in the capacitor is reduced by, तो कैपेसिटर की इनिशियल एनर्जी कितनी होगी, अ, इसको अपन लिख सकते हैं, अच्छा बैटरी कनेक्टेड है तो आपके पास ई कॉमन है यानी कि पोटेंशियल डिफरेंस कॉमन है, तो इनिशियल क्या होगा, K C into E square minus half C E square, तो हाफ सी ई स्क्वायर कॉमन आ जाएगा, क्या बचेगा, के माइनस वन, तो C E square into K minus one by two, this amount of energy is reduced, ये गलत लिखा हुआ है। डी ऑप्शन की बात कर लेते हैं, तो डी ऑप्शन क्या कह रहा है आपसे, the external agent has to do this much amount of work to take the slab out. तो एक्चुअली क्या हो रहा है कि आप देखिए, आप बैटरी पे भी वर्क कर रहे हैं, एनर्जी भी रिड्यूस हो रही है, तो जो डिफरेंस है इन दोनों के बीच का वो आया कहां से? भाई आप देखोगे तो एक्चुअली बैटरी पे जो वर्क हुआ है वो सी ई स्क्वायर इससे ज्यादा है जो आपके पास एनर्जी रिड्यूस हो रही है उससे। तो एनर्जी यहां से जो निकल रही है वो इतनी है, इतना हमें बैटरी पे वर्क करना पड़ता है। तो इन दोनों के बीच डिफरेंस जो है, क्योंकि ये टर्म ज्यादा है, ये टर्म ज्यादा है, तो हमें वर्क ज्यादा करना पड़ रहा है, तो ज्यादा वर्क के लिए कुछ ना कुछ एक्सटर्नल एजेंट का रोल आएगा। तो एक्सटर्नल एजेंट द्वारा जितना वर्क किया गया है वो क्या आ जाएगा, इन दोनों के बीच का डिफरेंस। तो आप सब्ट्रैक्ट कर दीजिए तो क्या आ जाएगा, C E square K minus one, ये तो वर्क डन ऑन बैटरी है, और एनर्जी हमें कितनी मिली वहां से कैपेसिटर से, minus half C E square into K minus one. Subtract करेंगे तो क्या आ जाएगा, half C E square into K minus one. This much amount of work has to be provided to this system to, uh, make this process feasible, यानी कि ये भी सही आ जाएगा। ठीक है, तो सिंपल सा सवाल है, ज्यादा कुछ है नहीं। डायलेक्ट्रिक का इनिशियल और फाइनल कंडीशन को मिला करके जो सवाल होते हैं नॉर्मल वाले, वैसा ही एक सवाल। ठीक है, डन। चलिए बच्चे इस क्वेश्चन को देखते हैं, पैराग्राफ टाइप सवाल है, है ना। तो सवाल हमसे क्या कह रहा है कि, uh, we have, uh, सेट ऑफ कैपेसिटर्स, इसके अक्रॉस ई बैटरी है, स्विच एस क्लोज कर दिया और हर एक का ब्रेकडाउन स्ट्रेंथ जो है वो 20 किलो वोल्ट, ठीक है। ऐसा ऐसा इंफॉर्मेशन हमें दिया। अब सवाल आ, क्या कह रहा है हमसे, उसको एक बार पढ़ लेते हैं। भाई क्वेश्चन में क्या पूछा है, तो इन्फॉर्मेशन है। पहला क्वेश्चन कह रहा है potential difference across three C, three C मतलब आ, ये वाला कैपेसिटर। चलो इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो जैसे ही आपने स्विच क्लोज किया, तो अगर मैं यहाँ पे ई लिख दूं, यहाँ जीरो दूं तो सच चलेगा ना अपने को, बिल्कुल चलेगा, है ना, चलना भी चाहिए। अब यहाँ पे अगर मैं पोटेंशियल एक्स मानता हूँ तो यहाँ का पोटेंशियल आप आ, क्या मान सकते हैं? देखिए इनपुट आउटपुट सिमेट्री है, ये टू सी से टू सी बाहर निकले, सी से सी बाहर निकले, ऐसा आपने क्लासेस में इनपुट आउटपुट सिमेट्री पढ़ा होगा। तो यहाँ पे अगर आपके पास एक्स है तो यहाँ का पोटेंशियल आप ई माइनस एक्स मान सकते हैं। अब क्योंकि ये तीन प्लेट एक आइसोलेटेड सिस्टम बना रही हैं तो हम इस पे लगाएंगे जंक्शन लॉ कि इन तीनों प्लेट्स पे जो चार्ज होगा नेट मिला करके जीरो होगा, क्योंकि इस जंक्शन से ही फ्लो हुआ होगा, तो इनिशियल भी जीरो था तो फाइनल फ्लो होने के बाद भी तीनों का मिला करके तो जीरो ही रहेगा। चलिए तो यहाँ पे लगाते हैं अपन Q1 plus Q2, तो Q plus Q3, तो x minus zero is the potential difference multiplied by C, हमने लिखा C into delta V plus x minus E into two C plus x minus E minus x into three C is equal to zero, ठीक है। तो यहाँ पे uh, क्या मिलेगा, देखिए x minus E minus x, तो this will be x plus x two x minus E, ठीक है। तो इसमें से अपन c तो हटा ही देते हैं क्योंकि कट जाएगा ये, तो x plus two x minus two E plus two x minus E into three बराबर जीरो। फर्दर सॉल्व करते हैं इसको, क्या मिलेगा, three x minus two E, three into two six x minus three E. Check करिए, ठीक है क्या? हाँ ठीक लग रहा है। अब क्या बोला ये, three x plus six x nine x is equal to five E, तो एक्स का वैल्यू आ गया आपके पास फाइव ई बाई नाइन। तो एक्स का वैल्यू आपके पास फाइव ई बाई नाइन आ चुका है, यानी कि इस पॉइंट का जो पोटेंशियल है हमारे पास आ, वो कितना है, फाइव ई बाई नाइन। तो this potential is five E by nine. अगर मैं इसको यहाँ से हटा दूं और यहाँ पे फाइव ई बाई नाइन लिख दूं तो थोड़ा सा अच्छा लगेगा। और E minus five E by nine कितना हो जाएगा बच्चे, हमारे पास ये हो जाएगा फोर ई बाई नाइन। तो हमें पहला सवाल है कि पूछा गया है कि इसके अक्रॉस कितना पोटेंशियल डिफरेंस है, तो five E by nine minus four E by nine is equal to ई बाय नाइन, है ना। तो ई बाय नाइन हमारा आंसर होना चाहिए। चेक करते हैं क्या सवाल में ई बाय नाइन ऑप्शन है, है ना। स्लाइड चेंज करते हैं, E by nine A option है और आंसर इसका क्या है वो भी चेक करते हैं, नेक्स्ट पेज पे लिखा होगा वो भी ए, ठीक है। तो पहला सवाल हो गया। सिक्सटीन नंबर क्या था, maximum value of E, actually it is E, so that none of the capacitor breaks down is. तो none of the capacitor breaks down मतलब हर एक का uh, जो आपके पास ब्रेकिंग वोल्टेज है वो बीस किलो वोल्ट है। तो इसमें सबसे ज्यादा पोटेंशियल डिफरेंस किसके क्रॉस है उसको देखना पड़ेगा। ये डिफरेंस है हमारे पास five E by nine minus zero is five E by nine, इसके अक्रॉस भी five E by nine, E minus five E by nine is four E by nine. सबसे ज्यादा पोटेंशियल डिफरेंस इस पूरे सर्किट में मुझे दिख रहा है टू सी के अक्रॉस, फिर फोर ई बाई नाइन। तो सबसे ज्यादा किसके अक्रॉस दिख रहा है? सी के अक्रॉस, फाइव ई बाई नाइन। तो अगर सेव करना है तो फाइव ई बाई नाइन जो है वो आपके पास मैक्सिमम टू मैक्सिमम बीस हो सकता है, है ना, किलो वोल्ट में। तो ई बराबर nine into twenty by five, four, nine into four, thirty six kilo volt. तो थर्टी सिक्स किलो वोल्ट से ज्यादा की बैटरी आप यहाँ पे नहीं लगा सकते, नहीं तो सबसे पहले सी फूक जाएगा, ठीक है, ब्रेकडाउन हो जाएगा उसका। तो दोनों सवाल हो गए आपके पंद्रह और सोलह। अच्छा, इसमें ऑप्शन है क्या, देखें अगले सवाल में thirty six kilo volt B option है, तो आंसर एक बार चेक कर लिया जाए क्या बी है, बिल्कुल बी है, वो लिखा कोने में, ठीक है। तो दोनों सवाल अपने सॉल्व हो चुके हैं। चलो अच्छा, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन एक बार देख लेते हैं फटाफट से। आ, क्या कह रहा है क्वेश्चन, आपके पास एक कैपेसिटर नेटवर्क है, इसमें P एंड Q के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस, जो ये दो पॉइंट्स हैं P एंड Q, इसके बीच का पोटेंशियल डिफरेंस टू वोल्ट दे रखा है, और C टू इसमें जो कैपेसिटर है, दो कैपेसिटर लिखे हुए हैं इसमें दो तरीके के, एक C वन है और एक C टू है। तो C टू का जो कैपेसिटेंस है वो C वन से तीन गुना है। Then the find the potential difference point A and B, तो A और B ये पॉइंट्स, ठीक है। तो हम एक काम करते हैं, इसको C1 को अगर मैं C बोलता हूं तो C2 को क्या मैं थ्री सी बोल सकता हूं, ठीक है। तो यानी कि आपके पास जो सर्किट कन्वर्ट हो जाएगा वो हो जाएगा कुछ इस प्रकार से, C, ये C2 है तो थ्री सी लिख दिया, और इधर की तरफ आएंगे तो C और थ्री सी लिख दिया, ठीक है। अब आपको दे रखा है कि C2 यहाँ पे P और Q पॉइंट्स जो है इनके बीच का पोटेंशियल डिफरेंस टू वोल्ट है। तो अगर मैं यहाँ पोटेंशियल जीरो मान लेता हूं तो यहाँ पर टू वोल्ट मान सकता हूं क्या? बिल्कुल मान सकते हैं, है ना। तो पोटेंशियल डिफरेंस टू वोल्ट है। अब आपसे क्या कह रहा है कि ए और बी के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस निकालिए इन दोनों पॉइंट का, ठीक है। इसको देख लेते हैं, पहले यहाँ पर इसको, इस ब्रांच को सॉल्व कर लेते हैं सबसे पहले। ये दोनों कैपेसिटर सी और थ्री सी सीरीज में है। सीरीज में क्या चीज सेम होती है? चार्ज सेम होता है। तो क्या हम सकते हैं, Q बराबर C इंटू वी वन बराबर three C into V two, where V1 is the potential difference across capacitor C and V2 is the potential difference across capacitor 3C। तो चार्ज सेम है, यहाँ पे C से C गया तो V1 बराबर थ्री टाइम्स V2 आया, तो यानी कि C के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस आ जाएगा थ्री इंटू टू बराबर सिक्स। अब सिक्स यानी कि टू प्लस सिक्स इस पॉइंट का पोटेंशियल एट वोल्ट आ जाएगा इस प्रकार से।
सिक्स वोल्ट का पोटेंशियल डिफरेंस, तो two plus six equal to eight आ गया ना। आगे अगर हम बात करें तो अगर ये जीरो है तो यहाँ पर भी एट होगा। अब इस पूरी ब्रांच का इक्विवेलेंट निकाल लेते हैं, यहाँ से सी, थ्री सी और ये थ्री सी, तो थ्री सी और सी सीरीज में it will be one by three C plus one by C, यानी कि three C into C by three C plus C is four C, three C by four. अब ये जो थ्री सी बाय फोर यहाँ नीचे बनेगा, इसका इसके साथ पैरेलल में जोड़ेंगे तो नेट आएगा three C plus three C by four, तो four into three twelve plus three fifteen C by four. तो ये ब्रांच आपके पास बन गई इस तरीके से कुछ, C and fifteen C by four. अब यहाँ पे पोटेंशियल डिफरेंस जीरो है, यहाँ एट है, अपने को ये पोटेंशियल डिफरेंस चाहिए। फिर से अपन वही कर देते हैं, इसके cross potential difference V one, इसके क्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस वी टू, दोनों सीरीज में है, चार्ज सेम कर दीजिए, ठीक है। तो क्या आएगा यहाँ पर, Q is equal to C into potential difference V1 is equal to 15 C by 4 into potential difference V2, V2 is 8, ठीक है। तो C से C गया, 4 और ये 2 गया, तो V1 यानी कि potential difference between the points A और B, A और B यही वाले पॉइंट्स हैं, ये दो जो पॉइंट्स आपको दे रखे हैं, तो delta V is equal to fifteen into two, thirty volt आपके पास आंसर आता हुआ हमें दिख रहा है। बस यही पूछा है अपन से, ठीक है, तो ये अपना आंसर होना चाहिए, ठीक है। देख लीजिए फटाफट से, स्क्रीन छोड़ देता हूं आपके लिए, खाली कॉपी कर लीजिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 18। इसमें आपसे कह रहा है कि potential at point A is 5 volt, इस पॉइंट का रेफरेंस जो है उसने 5 वोल्ट दे दिया है, तो पूछ रहा है बी पॉइंट पे कितना पोटेंशियल होगा वो बताइए, ठीक है। तो एक काम करते हैं सिंपल सा, ये हो गया 5, ये हो गया आपके पास आ, कितना हो जाएगा 5 प्लस थ्री, ये माइनस प्लस पोटेंशियल गेन, तो 8 वोल्ट हो गया। तो यहाँ पर भी 8 वोल्ट हो गया, यहाँ पर भी 8 वोल्ट हो गया, और ये 5 है प्लेन वायर है तो यहाँ पर भी it will be 3 volt, नहीं 3 नहीं 5 ही रहेगा, ठीक है। अब इस पॉइंट का पोटेंशियल आपको पता करना है, तो इसको x मान लेते हैं। ये तीनों एक आइसोलेटेड सिस्टम बना रहे हैं, तो चार्ज आप जीरो कर दीजिए तीनों पे मिला करके, तो क्या आएगा potential difference x minus eight multiplied by capacitance one, potential difference x minus eight multiplied by potential difference one, potential difference तीसरे के across x minus five multiplied by capacitance one is equal to zero, ठीक है। तो इसको ऐड कर देते हैं, इसको और क्या आएगा, है ना, three x plus x plus x, three x बराबर eight plus eight plus five is twenty one, तो एक्स बराबर सेवन वोल्ट, ठीक है, सिंपल। तो थोड़ा सा आसान सवाल है, ज़्यादा कुछ करना नहीं है, है ना, बस आप पोटेंशियल लिखते जाइए, अपने आप आपका सवाल सॉल्व हो गया, है ना। देख लीजिए, स्क्रीन छोड़ देता हूँ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 19 की बात कर लेते हैं। आपको दे रखा है कि टी बराबर जीरो पे सर्किट के अक्रॉस एक बैटरी कनेक्ट करी गई है जिसका पोटेंशियल 10 वोल्ट, कैपेसिटर्स पे इनिशियली कोई चार्ज है नहीं। अब पूछ रहा है आपसे वो समय की निकालिए आप जिस समय पर इन कैपेसिटर्स पे जो चार्ज है that is equal to सॉरी जो पोटेंशियल डिफरेंस है इनके across that is equal to four volt. तो आप देख पा रहे होंगे दोनों आपके पास पैरेलल में है, तो एक लिख देते हैं इनकी जगह पर टू और टू पैरेलल में वन हो जाएगा। तो वन मेगा ओम का resistance in series with your this one, two और टू पैरेलल में हो जाएगा आपके पास फोर माइक्रोफैराड, और इसके क्रॉस कनेक्टेड जो बैटरी है that is equal to ten volt. ठीक है, तो इस कैपेसिटर पर मैक्सिमम चार्ज कितना आ सकता है भाई? स्टेडी स्टेट की बात करें तो टेन वोल्ट पूरा का पूरा फोर के क्रॉस आ जाएगा। तो मैक्सिमम चार्ज यानी कि क्यू मैक्स की जो वैल्यू आपके पास है that will be is equal to forty microcoulomb. ठीक है, अब आगे की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपके पास आ, बोल क्या रहा है कि फोर वोल्ट पोटेंशियल डिफरेंस हो जाएगा। फोर वोल्ट पोटेंशियल डिफरेंस कब रहेगा भाई? अगर आपके पास क्यू जो है आपके पास it is equal to C into V. ठीक है, तो अभी आपके पास ये है फोर्टी, कैपेसिटेंस आपके पास जो भी है फोर है, है ना, इसको मैं सी ही बोल देता हूँ, मल्टीप्लाइड बाय टेन वोल्ट। तो अगर आपको ये बोल रहा है कि फोर वोल्ट पोटेंशियल डिफरेंस है तो चार्ज कितना रहेगा? C into C into ten है ना, नहीं सी इंटू वी। अच्छा, पोटेंशियल डिफरेंस तो उसने फोर वोल्ट दे ही रखा है, तो चार्ज कितना रहेगा? इसको लिए अपन इसको डिवाइड कर देते हैं, सॉरी एक मिनट, हाँ हाँ, तो अपन इन दोनों इक्वेशंस को डिवाइड कर देते हैं, तो क्या आएगा हमारे पास, सी से सी कैंसिल हो गया, तो forty by Q is equal to ten by four, तो क्यू बराबर आ गया आपके पास four into four sixteen microcoulomb. तो सोलह इस पे चार्ज होना चाहिए उस समय पे जब इस पे पोटेंशियल डिफरेंस चार वोल्ट रहेगा। अब अगर हम बात करें आगे की, तो भाई इक्वेशन क्या होती है हमारे पास, Q बराबर Q naught one minus E की power minus T by R C. Charging of capacitor की इक्वेशन होती है अपने पास, है ना। अब इसमें अगर हम लिखें कि भाई Q का वैल्यू सोलह है, मैक्सिमम चार्ज चालीस है, इंटू वन माइनस ई की power minus T by R C, तो टी निकल आएगा बहुत सिंपली, है ना। चलिए इसको कट कर देते हैं फोर से, तो ये जाएगा चार बार, ये जाएगा दस बार, चलो फिर आठ से भी काट सकते थे, तो ये दो हो जाएगा, ये पांच हो जाएगा वैसे, ठीक है। तो क्या आ गया, टू बराबर फाइव इंटू वन माइनस ई की power minus T by R C. तो इक्वेशन आ गई हमारे पास two is equal to five into one minus E की power minus T by R C, ठीक है। तो टू बराबर फाइव माइनस फाइव ए की power minus T by R C multiply कर दिया, तो फाइव इंटू ई की power minus T by R C is equal to five minus two three हो जाएगा, तो ई की power minus T by R C is equal to three by five.
तो ई की power T by R C is equal to five by three. तो लॉग ले लेंगे तो क्या आएगा, T by R C is equal to L N five by three. ठीक है, लॉग लेंगे, इधर से ई हट गया, पावर नीचे आ गई। अब L N five by three को सॉल्व करेंगे, आपको डेटा दिया हुआ है सवाल में, ध्यान से देखिए। तो एल एन फाइव का वैल्यू वन पॉइंट सिक्स है और एल एन थ्री का वैल्यू वन पॉइंट वन है। ठीक है, तो वन पॉइंट सिक्स और वन पॉइंट वन, तो L N five by three को हम क्या लिख सकते हैं, L N five minus L N three, यानी कि one point six minus one point one कितना हो गया, zero point five. T by R C का वैल्यू ये है, तो टी का value is equal to R C into zero point five. R है हमारे पास सर्किट का इक्विवेलेंट वन मेगा ओम और कैपेसिटेंस आर था आपके पास फोर माइक्रोफेराड, तो फोर इंटू टेन की power minus six multiplied by point five is one by two. Power cancel out हो गया, फोर बाई टू आपके पास आ गया टू सेकेंड्स। यही टाइम पूछ रहा था आपसे, टाइम आ गया। आंसर चेक कर लीजिए, यहाँ पे लिखा होगा ये, तो टू सेकेंड्स आपके पास आंसर। ठीक है, तो this is the complete solution of this question. तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी हम लोगों से क्या कह रहा है कि इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस आपके बीच में, जो ए और बी पॉइंट्स हैं इनके बीच का कुछ है in microfarad. If the value of C, जो उसमें सी लिखा हो उसका वैल्यू पाँच माइक्रोफेराड दे रखा है। अभी कह रहा है कि आपका आंसर अगर अल्फा बीटा के टर्म्स में आता है तो आपको अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू फिल करनी है। ठीक है, तो ठीक है, सॉल्व करते हैं, स्टार्ट करते हैं। कैसे करना है ध्यान से देखिएगा। <clears throat> मान लीजिए कि ए और बी के बीच में आपको निकालना है कैपेसिटेंस, तो इस पॉइंट का पोटेंशियल we मान लेता हूँ, इस पॉइंट का पोटेंशियल जीरो मान लेता हूँ। तो ये क्या होगा कि ये जीरो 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 जीरो, यहाँ भी जीरो, ठीक है, ओके। अब इस पॉइंट का पोटेंशियल आप एक काम करिए, इन तीनों पॉइंट्स में पोटेंशियल सेम है, तो एक्चुअली क्या हो रहा है कि ये तीनों कैपेसिटेंस जो है, ये वन टू एंड थ्री, ये तीनों पैरेलल में दिख रहे हैं आपको। तो C plus C plus C कितना हो जाएगा, थ्री सी हो जाएगा। सिमिलरली ये सी और ये सी सेम पोटेंशियल डिफरेंस के बीच में लगे हुए हैं, है ना, तो कितना हो जाएगा हमारे पास, ये हो जाएगा C plus C two C हो जाएगा ये, राइट, और इसका इक्विवेलेंट हो जाएगा थ्री सी। तो लेट्स से इस पॉइंट का पोटेंशियल मैं एक्स बोल देता हूँ, इस पॉइंट का पोटेंशियल वाई बोल देता हूँ, और ये वाई है तो यहाँ पर भी वाई होगा, ये एक्स है तो ये भी एक्स होगा, और यहाँ पे वी है तो वी से एक्स के बीच में और वी से एक्स के बीच में दो कैपेसिटेंस है, that is equal to C plus C, ये भी टू सी होता है। तो एक काम करते हैं, इसको इक्विवेलेंट को दोबारा बना लेते हैं एक बार, है ना। हमारे पास चार पॉइंट्स हैं, एक है वी, एक है एक्स, एक है वाई और एक है जीरो। चार पॉइंट्स में मुझे इस तरह से बनाने का थोड़ा सा हैबिट है, वो इसलिए है कि हो सकता है कि व्हीटस्टोन ब्रिज बन जाए, भाई ऐसे नहीं बनाओगे तो पता भी नहीं चलेगा, तो बना के देख लेते हैं क्या फर्क पड़ता है, राइट। ठीक है, तो यहां पर आपके पास v से x के बीच में c and c two c हो जाएगा, x से y के बीच में, x से y के बीच में हो जाएगा आपके पास टू सी, फिर x से जीरो, तो x यहां पर है, जीरो यहां पर है, तो x से जीरो के बीच में सिर्फ ये वाला कैपेसिटेंस है थ्री सी, ठीक है। V से y के बीच में, v से y के बीच में टू सी बन रहा है तो बना लेते हैं। और y से जीरो के बीच में c plus c plus c three C आ रहा था, देखो बन गया आपके पास ये व्हीटस्टोन ब्रिज। अच्छा, एक कैपेसिटेंस अभी अपन ने नहीं बनाया है v से जीरो के बीच में, that is equal to your this one C, ठीक है। तो ये व्हीटस्टोन ब्रिज दिख रहा है आपको, रेशियो देखो सेम है, तो यानी कि इस वाले कैपेसिटर को आप यहां से हटा सकते हो, तो ये टू और थ्री हो जाएगा सीरीज में, ये टू और थ्री सीरीज में। अच्छा, टू और थ्री सीरीज में इक्वल कितना होता है, two C into three C by two C plus three C is equal to five C, यानी कि सिक्स सी बाय फाइव। तो इस वाली ब्रांच को, जो ऊपर वाली ब्रांच है, इसको हटा करके आप लगा सकते हो सिक्स सी बाय फाइव। इधर एक और जो ब्रांच है नीचे वाली सेम है, तो इसको भी सिक्स सी बाय फाइव, और ये वाली जो ब्रांच है ये हो जाएगा आपके पास सी। तो वैल्यूज कितनी हमारे पास, सिक्स सी बाय फाइव का वैल्यू है हमारे पास इज इक्वल टू सिक्स, क्योंकि सी का वैल्यू फाइव दे रखा है। ये वैल्यू भी आपके पास सिक्स है और ये वैल्यू आपके पास फाइव है। तो ये तीनों आपके पास जो है दे आर इन पैरेलल। तो पैरेलल में क्या होता है, C one plus C two plus C three, तो six plus six plus five यानी twelve plus five seventeen microfarad, ये सी इक्विवेलेंट है। इसको ये अल्फा बीटा बोल रहा है, तो अल्फा की वैल्यू वन है, बीटा की वैल्यू सेवन है, तो alpha plus beta is equal to one plus seven यानी कि आठ आपका आंसर आ जाए। ठीक है, आंसर चेक करते हैं एक बार, नेक्स्ट पेज पे लिखा होगा, ये रहा। तो एट आंसर है, आ, लेकिन एट आप प्रिडिक्ट नहीं कर सकते एक्चुअली कैसे आएगा, ठीक है, तो आपको सॉल्व करना ही पड़ेगा क्योंकि सम एट जो है वो बहुत सारे नंबर्स के पेयर बन सकते हैं। तो वह सेवनटीन आंसर है, सेवनटीन आपका आ रहा है तो सही है, नहीं तो फिर आपको कैलकुलेशन रीचेक करने की जरूरत पड़ सकती है, राइट। चलिए देख लीजिए एक बार। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन आप देख लीजिए कि ये कह रहा है कि find the potential difference between the across the capacitor in volts. तो यहाँ पे जो कैपेसिटर है, अब कुछ नहीं बोला है तो ऑब्वियसली बात है स्टेडी स्टेट की बात कर रहा होगा हम, तो स्टेडी स्टेट पे uh, इसमें करंट नहीं होगा, ये जीरो। अच्छा, करंट अगर इस ब्रांच में नहीं है तो यहाँ भी नहीं होगा रेजिस्टेंस में, तो यहाँ भी जीरो लिख सकते हैं आप लोग, है ना। ये जीरो है, यहाँ पर टेन लिख दीजिए, यहाँ टेन लिख दीजिए, यहाँ पर टेन लिख दीजिए। इस पॉइंट का पोटेंशियल अपने को नहीं पता है, है ना। एंड uh, हाँ, एक और चीज कर सकते हैं अपन, ये आर और ये आर सीरीज में है, क्यों? क्योंकि जितना भी करंट इसमें आएगा वो इसमें ही जाना चाहिए, इधर जा नहीं सकता, क्योंकि स्टेडी स्टेट की बात हो रही है, कुछ नहीं लिखा है, है ना। टाइम नहीं लिखा है तो मैं किस टाइम में बताऊं, तो स्टेडी स्टेट की बात करनी पड़ेगी, ये दोनों सीरीज में है। तो इस पॉइंट का पोटेंशियल मैं एक्स मान लेता हूं, ये R plus R two R हो गया। अब जंक्शन लॉ लगाते हैं, है ना। तो X minus ten potential difference delta V upon R, इस ब्रांच का current, plus X minus ten upon R plus x minus zero by R बराबर जीरो। तो यहाँ पे x minus ten plus x minus ten, कितना हो जाएगा ये, two times of x minus ten plus two times of x बराबर जीरो। तो x minus ten plus two x minus twenty plus two x बराबर zero. Two x plus two x plus x, five x बराबर इक्वल टू कितना हो गया थर्टी, तो एक्स बराबर सिक्स हो गया। अब आप देखिए कि अगर ये पोटेंशियल सिक्स है तो ये जो ब्रांच आपको दिख रही है ये वाली, यहां से यहां तक की, इस पर ड्रॉप कितने का है, फोर का ड्रॉप है। फोर का ड्रॉप इन दोनों के अक्रॉस है, तो यानी कि दोनों में बराबर बराबर ड्रॉप होना चाहिए क्योंकि सीरीज में आ गए हैं ये दोनों। तो फोर के ड्रॉप को अगर बराबर बराबर बांटेंगे तो दो वोल्ट का ड्रॉप इस पे मिलेगा, दो वोल्ट का ड्रॉप इस पे मिलेगा। तो टेन माइनस टू यानी कि इस पॉइंट का पोटेंशियल डिफरेंस, पोटेंशियल एट वोल्ट हो जाएगा, इधर आठ वोल्ट इधर जीरो, तो potential difference across the capacitor कितना हो जाएगा, एट वोल्ट्स। तो आपका आंसर आ जाएगा बच्चे एट। ठीक है, तो this was the last question of your QB, है ना, सिंपल सा सवाल है, नोट कर लीजिए, है ना। तो that's it in the capacitance के क्यूबी के सॉल्यूशंस।